नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए april 2021 का समय कैसा जाएगा। आज हम इस वीडियो में विचार करेंगे कि अप्रैल का महीना कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा। कर्क लगन का अर्थ यह है कि आपकी ये जो कुंडली है, इसमें जो लगन है, पहला भाव, उसमें चार नंबर का अर्थ है तो अंक लिखा हुआ है तो इसका अर्थ है कि आपका कर्क लगन है। और अगर उसी चार नंबर के अंक में चंद्रमा लिखा हुआ है, इसका अर्थ है आपकी कर्क राशि है। इसलिए अगर आपका कर्क लगन है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं और अगर आपकी कर्क राशि है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि कर्क लगन व कर्क राशि के लिए अप्रैल के माह में ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी। पंचम भाव जो होता है विद्या, बुद्धि व संतान का, वहाँ पर रहेंगे पंचम भाव में केतु। सप्तम भाव में जो सप्तमे शनि है वो स्वराशि के विद्यमान है मकर राशि में, और माह के आरंभ में यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति भी होंगे। लेकिन 6 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश करके आपके अष्टम में आ जाएँगे। भाग्य भाव में माह के आरंभ में सूर्य, बुध व शुक्र की युति होगी और 13 अप्रैल के बाद सूर्य, बुध व शुक्र जो है मेष राशि में आपके दशम में आ जाएँगे। माह के आरंभ में एकादश भाव में वृषभ राशि में मंगल व राहु की युति और 13 अप्रैल के बाद मंगल आपके द्वादश में आ जाएँगे मिथुन राशि में। तो ये तो है ग्रहों की स्थिति कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए। कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए अप्रैल का माह कैसा है? अभी 6 april 2021 को देवगुरु बृहस्पति सप्तम भाव को छोड़कर अष्टम में आ जाएँगे, यानी आपके अष्टम भाव में पड़ती है कुंभ राशि, जिसमें देवगुरु बृहस्पति प्रवेश कर रहे हैं 6 अप्रैल से, और यहाँ पे रहेंगे 6 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर तक। तो ये जो समय है वो कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए नेगेटिव है। रीजन क्या है कि देवगुरु बृहस्पति अच्छा फल देते हैं दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का, और इस समय देवगुरु बृहस्पति आ रहे हैं अष्टम में। और ये ज्योतिष में बेसिक सिद्धांत ये है कि अगर गोचर में कोई भी ग्रह छठे, आठवें या बारहवें भाव में आता है तो वह ग्रह आपको किसी ना किसी प्रकार का कष्ट देता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि आपके भाग्य भाव का स्वामी, आपके भाग्य भाव का स्वामी जो है वो अष्टम में आया है और आपके छठे भाव का स्वामी अष्टम में आया है। छठा भाव होता है हमारा ऋण, रोग, शत्रु का। यहाँ जिसमें हम शत्रुओं से विचार करते हैं, अपनी बीमारी का विचार करते हैं, अपने जो हमने कहीं से लोन वगैरह ले रखे होते हैं, कर्जे ले रखे होते हैं, उसका विचार करते हैं। उनका स्वामी अष्टम में आ गया है। तो ऐसी स्थिति में हमें थोड़ी सी सावधानी रखने की जरूरत है। विशेषकर सबसे पहले बात करें कैरियर को लेकर। 6 अप्रैल से जब गुरु का कुंभ राशि में प्रवेश हो रहा है, अब आपको 6 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर तक कैरियर में बिल्कुल सावधानी रखनी है। सबसे पहली बात, ये समय जॉब बदलने का बिल्कुल नहीं है। आप जो जॉब कर रहे हैं उसे करते रहिए और इस बात का ध्यान रखिए कि नौकरी में आपको कुछ परेशानी या बाधा का अनुभव हो सकता है। अचानक आपके ट्रांसफ़र की भी संभावना बन सकती है। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो संभावना है कि आपका कहीं ट्रांसफ़र हो जाए, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ ही कार्यस्थल पर अपने शत्रुओं से सावधान रहिए। अगर आपका कार्यस्थल पर किसी से कोई विवाद रहता है तो ध्यान रखिए वो इस समय आप पे हावी होने की कोशिश करेगा और अगर आप कर्क लगन व कर्क राशि के जातक हैं और आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो हो सकता है कि ये जब देवगुरु बृहस्पति आपके अष्टम भाव में चलें, आपके कोर्ट केस में कोई नया टर्न आ सकता है जो हो सकता है आपके लिए नेगेटिव भी हो, क्योंकि गुरु जब अष्टम भाव से संबंध रखते हैं, अष्टम भाव होता है हमारा बाधाओं का, विपदाओं का, संकटों का। जब इस भाव से देवगुरु बृहस्पति का भ्रमण होता है तो कई तरीके से प्रॉब्लम देते हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम हेल्थ की हो सकता है, अगर आपको कोई लंबे समय से कोई पुरानी बीमारी चल रही है तो सावधान हो जाइए, हो सकता है वो बीमारी दोबारा निकल के आ जाए। हेल्थ की प्रॉब्लम आ सकती है, शत्रु आपके ज़्यादा सक्रिय हो सकते हैं, किसी प्रकार की कानूनी अड़चन या पुलिस केस की संभावना भी बनने की संभावना बनती है। इसलिए आपके लिए समय जो है अब 6 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर तक सावधानी रखने का समय है। अब बात होती है कि अप्रैल के पूरे महीने में क्या रहेगी। अप्रैल के माह के आरंभ में तो थोड़ा सा आपको परेशानी का अनुभव होगा, क्योंकि भाग्य भाव में सूर्य व बुध होंगे और किसी ऐसे ग्रह का साथ आपको नहीं होगा। सिर्फ एकादश भाव में मंगल आपके दशमेश मंगल में रहेंगे जो आपको थोड़ा सा सहायता प्रदान करेंगे। लेकिन 14 अप्रैल के बाद स्थिति आपकी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, जब आपके धनेश सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में आपके दशम भाव में आ जाएंगे, तृतीयेश बुध दशम में आ जाएंगे और आपके चतुर्थेश शुक्र भी दशम में आ जाएंगे। तो वो समय ऐसा है कि गुरु की इतनी नेगेटिविटी होते हुए भी 14 अप्रैल के बाद का समय आपके पक्ष में होगा, तब आपके कामों में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपका स्मूथली अपना कार्यस्थल पर भी काम चलता रहेगा। धन की बात करें तो धन के लिए अप्रैल का महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा है। विशेषकर उनकी जो प्रॉपर्टी से कुछ लाभ कमाना चाहते हैं, प्रॉपर्टी से किराए से लाभ हो सकता है, प्रॉपर्टी को बेचने से लाभ हो सकता है, तो प्रॉपर्टी से धन लाभ हो सकता है। अप्रैल के माह में आपको अपने मित्रों का सहायता व सहयोग अच्छा मिलेगा और साथ ही क्योंकि गुरु अष्टम में चल रहे हैं और मंगल जो है तेरह अप्रैल के बाद द्वादश में चलेंगे, इसलिए मैं कहूँगी कि वाहन को बिल्कुल सावधानी से चलाएं, किसी प्रकार की चोट, दुर्घटना, एक्सीडेंट होने की संभावना बनती है। स्वास्थ्य को आपको ध्यान रखना है, पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है और क्योंकि भाग्य भाव का स्वामी अष्टम में गया है, इसलिए आपको भाग्य का साथ न होने के कारण काम में आपको जो है मेहनत अधिक करनी पड़ेगी। और गुरु जो महिलाएं हैं उनकी कुंडली में गुरु पति का कारक है और पति का कारक गुरु जो अष्टम में गया है, इसलिए अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए। तो दर्शकों, ये वीडियो था जिसमें मैंने बताने की कोशिश करी कि कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए थोड़ा सा संभल कर चलने का समय है। अगर आप संभल कर चलेंगे और इस बात का ध्यान रखेंगे कि परिस्थितियां आपके पक्ष में नहीं है, थोड़ा सावधानी रखेंगे तो आपको कोई विशेष बाधा नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने बिना सोचे समझे कोई ऐसे डिसीजन ले लिए, जैसे इस समय पे कोई महत्वपूर्ण डिसीजन ले लिए कैरियर से जुड़े, तो आप किसी परेशानी में फंस सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अप्रैल के माह में आपके लिए शुभ तिथियां कौन सी हैं जब आपके कामों के बनने की संभावना है। वो शुभ तिथियां हैं तीन व चार अप्रैल, पाँच व छः अप्रैल, सात व बारह अप्रैल, तेरह व चौदह अप्रैल, पंद्रह व सोलह अप्रैल, सत्रह व बीस अप्रैल, इक्कीस व चौबीस अप्रैल व पच्चीस अप्रैल वो शुभ तिथियां हैं जब आपके काम बनने की संभावना है।
अब इसके साथ ही अप्रैल के माह में आपके सावधानी के दिन जब चंद्रमा चौथा, आठवां या बारहवां होगा, यानी चंद्रमा या तो तुला राशि का होगा या कुंभ राशि का होगा या मिथुन राशि का होगा, तो चंद्रमा आपके लिए नेगेटिव होगा। तो उस समय भूल कर भी कोई इंपॉर्टेंट काम, कोई महत्वपूर्ण काम का विचार ना करें, वो सावधानी के दिन है। आठ व नौ अप्रैल, अठारह व उन्नीस अप्रैल, छब्बीस व सत्ताईस अप्रैल व अट्ठाईस अप्रैल। तो दर्शकों, मेरा वीडियो था कर्क लगन व कर्क राशि के जातकों के लिए अप्रैल के महीने में कम से कम अप्रैल के महीने के स्टार्टिंग में सावधानी की अपेक्षा बहुत अधिक है, सावधानी रखने की जरूरत है। चौदह अप्रैल के बाद थोड़ा सा समय आपके लिए आपके पक्ष में आ जाएगा। सूर्य, बुध व शुक्र आपके लिए पॉजिटिव हो जाएंगे, आप थोड़ी सी राहत महसूस करेंगे। लेकिन कैरियर में एक तो आप इस समय जॉब बदलने का बिल्कुल विचार ना करें, अचानक आपके ट्रांसफर होने की भी संभावना बनती है। और ध्यान रखिएगा कि छठे भाव का, जिससे ऋण रोग शत्रु का विचार करते हैं, छठे भाव का स्वामी अष्टम में आया है, तो एक तो आपको परेशानी अपने शत्रुओं से हो सकती है, एक आपको हेल्थ से जुड़ी प्रॉब्लम परेशान कर सकती है, और हो सकता है आप किसी कानूनी अड़चन या पुलिस केस में फंसने की संभावना बनती है। तो दर्शकों, मेरा वीडियो है, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही दर्शकों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।